अस्सलाम वालेकुम my YouTube beauties, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब ठीक ठाक हैं और बड़े मज़े में हैं। मैं हूं मरियम, आपकी ब्यूटी गाइड, और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Sparkle with Maryam. आजकल मैंने एक चीज़ नोट की है जो कि बड़ी ट्रेंड में है और वो है face tint. तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं भी tint बनाने की कोशिश करूं। और पिछले कुछ हफ्ते मैंने कई सारे tints ट्राई किए, ज़्यादातर तो फ्लॉप हुए, लेकिन तीन tint ऐसे हैं जो बड़े ज़बरदस्त हैं। तो आज मैं आपके साथ वो tints बनाने की रेसिपीज शेयर करूंगी। बड़ी ही इजी हैं, सारा सामान घर पे मिल जाएगा। हो सकता है एक आध ख़रीदना पड़े, कोई बात नहीं, ख़रीद लीजिएगा। जैसे कि अर्के गुलाब, ग्लिसरीन, चुकंदर और क्या था, लिपस्टिक, पुरानी लिपस्टिक जो कि अब आप इस्तेमाल ना करते हो। चलिए बस बातें कम करते हैं और जल्दी से रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। देखिए, मैंने इस वक्त जो है ना अपने फेस पे सिर्फ बेस लगाया हुआ है, लिपस्टिक लगाई हुई है, मस्कारा लगाया हुआ है और काजल लगाया हुआ है। इसीलिए मैंने चिन पे, नोज़ पे और चिक्स पे कुछ नहीं लगाया कि tint आपके साथ साथ रेडी करके उसी वक्त लगाकर दिखाऊंगी कि रिजल्ट कैसा है। ठीक है ना भाई, चलो चलते हैं।
सबसे पहले हम लेंगे half teaspoon aloe vera gel और एलोवेरा जेल को एक स्पून से अच्छी तरह मिक्स करेंगे। इतना मिक्स करेंगे कि इसकी कंसिस्टेंसी एक क्रीमी फॉर्म में आ जाए। कम अज़ कम एक मिनट आपको इसे मिक्स करना पड़ेगा कंटिन्यूसली। एलोवेरा जेल के बाद आता है नंबर ग्लिसरीन का। ग्लिसरीन के हम लेंगे फोर ड्रॉप्स। उसके बाद हम डालेंगे रोज़ वाटर और रोज़ वाटर के लेंगे फोर टीस्पून्स और फिर इन तीनों को भी अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे।
अब हम लेंगे निक्स की स्ट्रोबिंग क्रीम और उसका एक पंप अपने मिक्सचर में शामिल करेंगे। मैं आपको हाथ पे इसका स्वैच लगा के भी दिखा देती हूँ कि इसका रिज़ल्ट कैसा है। देखें, लगाने के बाद लगता है कि जैसे स्किन के अंदर से शाइन आ रही हो, लगता ही नहीं कि बाहर से कुछ लगाया हो। इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स करने की कोशिश करेंगे। ये पूरी तरह से हल नहीं होगा, लेकिन कोई बात नहीं, जितना हो सकता है अभी करेंगे। बाकी ब्रश को यूज़ करते हुए फूड कलर डालने के बाद मिक्स करेंगे।
अब बारी है हमारे फाइनल और बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट की, जो कि है फूड कलर। फूड कलर का हम लेंगे हाफ़ टी स्पून और इसको मिक्सचर के साथ अच्छी तरह मिक्स करेंगे। पहले सिर्फ स्पून से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम अपने मेकअप ब्रश को यूज़ करते हुए स्ट्रोबिंग क्रीम के पार्टिकल्स को अच्छी तरह प्रेस करके मिक्स करेंगे ताकि सब कुछ एक जान हो जाए।
सब अच्छी तरह मिक्स हो गया है और ये देखें कितना प्यारा सा tint रेडी हुआ है। इसके अंदर आपको स्ट्रोबिंग क्रीम की जो शाइन है वो भी नज़र आ रही होगी। मैं आपको इसको अपने हाथ पे स्वैच करके दिखाती हूँ ताकि आपको इसका रिज़ल्ट पता चले। ये देखें मेरा हाथ बिल्कुल साफ़ है। पहले मैं हल्का सा tint लगाऊंगी और देखूंगी कि लाइट इफ़ेक्ट कैसा आता है। देखिए कितना हसीन सा लुक आया है, क्योंकि इसके अंदर जो हमने स्ट्रोबिंग क्रीम ऐड की है जो शाइन प्रोड्यूस कर रही है और ग्लिसरीन जो कि इसको स्मूथ और सॉफ्ट बना रही है। ये इसका लाइट सा लुक है। थोड़ा सा अगर डार्क करना चाहें, डीपन करना चाहें तो और लगा लें हाथ पर। तो ये इसका रिज़ल्ट हाथ के ऊपर है। हाथ पे इतना अच्छा लग रहा है तो फेस पे कितना अच्छा लगेगा आप समझ सकते हैं। अब हम हमारा दूसरा tint बनाएंगे जिसमें हमने यूज़ किया है half teaspoon aloe vera gel और two drops of rosemary essential oil, four drops of twenty four K gold serum. और अब हम इनको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे, क्योंकि इसमें रोज़मेरी ऑयल डाला है इसलिए फटाफट से क्रीमी सा टेक्सचर बनना शुरू हो जाएगा। ये देखिए अब हम डालेंगे इसके अंदर half teaspoon food colour. फटाफट बनने वाला tint है ये और बहुत ही ज़बरदस्त इसकी कंसिस्टेंसी है और बहुत ही खूबसूरत कलर देता है। आप देख सकते हैं कैसे फटाफट रेडी हो गया। अच्छी तरीके से मिक्स करें ताकि कोई लम्स ना रह जाए। अब देखिए मैं इसको अपने हाथ पे लगा के आपको दिखाती हूँ। ये रनी नहीं है, थोड़ा सा थिक है, लेकिन बिल्कुल भी ऑयली नहीं है। इसकी स्मेल भी बहुत हसीन सी है और देखें कितना प्यारा स्टेन दिया है इसने। डार्क करना चाहें तो डार्क कर लें। आखिर में मैं आपको फेस पे भी लगा कर दिखा। अच्छा जी, अब हम अपना फाइनल tint बनाएंगे जिसके लिए हम लेंगे one fourth teaspoon vitamin E oil. Vitamin E oil के स्किन के लिए बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। ये एक बहुत हीलिंग ऑयल है स्किन के लिए। फिर हम लेंगे two drops of rosemary essential oil, half teaspoon coconut oil और half chunk of red lipstick. इसको हम स्पून के ऊपर मेल्ट कर लेंगे। विद इन फ्यू सेकेंड्स ये मेल्ट हो गई है। अब इसको हम बाकी ऑयल्स में डाल देंगे और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखें इसने कुछ ऑरेंजिश रेड कलर का tint कलर दिया है। तो आप देख सकते हैं तीनों tints रेडी हैं। दो जो हैं वो वाटर बेस्ड हैं और एक जो है वो ऑयल बेस्ड है जो कि ड्राई स्किन के लिए सूटेबल है।
अच्छा जी, ये है वो पहला वाला tint जो मैंने aloe vera gel, rose water, glycerin और निक्स के शाइनर के साथ बनाया था। ये मैं अपने फेस पे ट्राई करके दिखाती हूँ अभी आपको। ये लिया हमने, थोड़ा सा देख लिया इसको, ठीक है, अपनी फिंगर पे, और इसको यहाँ पे हल्का सा पैट किया और फिर इसको आपने बस मिक्स कर लेना है। अप्लाई करके आपने स्प्रेड कर लेना है। मैंने आपको पहले बताया था कि मैंने कुछ भी नहीं लगाया हुआ है अपने चीक्स के ऊपर। कितना प्यारा सा इसने देखे रिज़ल्ट दिया है। कुछ ज़्यादा मैं ऊपर तक ले गई हूँ, आप मत ले जाइएगा, लेकिन ये कि देख सकते हैं ना आप लोग, थोड़ा डार्क करना चाहें तो डार्क कर लें। कितना हसीन सा रिज़ल्ट है, देखिए दोनों चिक्स पे, I mean इस वाले चिक पे नज़र आ रहा है कि कितना हसीन सा रिज़ल्ट है इसका। ठीक है, और अगर मैं क्लोजली दिखाऊं तो आपको शाइनिंग भी नज़र आ रही होगी, जो कि निक्स के शाइनर की वजह से है। ठीक है, अब ये है दूसरा वाला tint जो कि मैंने twenty four K gold serum, rosemary essential oil, aloe vera gel और फूड कलर के साथ बनाया है। अब ये ट्राई करते हैं। ये थोड़ा सा थिक है, मुझे इसकी कंसिस्टेंसी बड़ी पसंद है। ये बहुत ज़्यादा निकल आया ना, खैर। देखिए कितना हसीन सा इसने भी रिज़ल्ट दिया है। मुझे थोड़ा सा नोज़ पे भी पसंद है स्प्रेड हुआ हुआ। वाह, कितना हसीन सा इसका। अभी मैं कैमरे में देख के कर रही हूँ ना तो मुझसे उतनी अच्छी तरह ब्लेंड नहीं हो रहा, लेकिन जब आप लगाएंगे तो उसको जहाँ तक लगाना है, जैसे लगाना है, अच्छे से देख के लगाइएगा। थोड़ा सा नोज़ पे लगाऊँ और उसको भी स्प्रेड कर लूँ। पिंक पिंक सी नोज़ भी ना समर में तो बहुत ही हसीन लगती है। कितना ज़बरदस्त सा रिज़ल्ट है। ये पहले वाले का है, इसमें थोड़ी शाइन भी है, ये दूसरे वाले का है। ठीक है, वैसे दोनों ही अच्छे लग रहे हैं। अच्छा जी, ये जो हमने ऑयल्स और लिपस्टिक के साथ बनाया था ना, ये जगह नहीं है फेस पे इसको लगा कर दिखाने के लिए, मैं अपने हाथ पे आपको लगा के दिखाती हूँ। ठीक है, अब कौन सी वाली फिंगर साफ़ है मेरी? ये मेरा थंब इस वक्त साफ़ है। ठीक है, ये थोड़ा सा ऑरेंजिश सा रिजल्ट देगा। अभी भी मेरी लिपस्टिक जो है ना वो थोड़ी थोड़ी इसके अंदर नज़र आ रहे हैं लम्ब्स, लेकिन मैंने आपको कहा था कि वक्त के साथ साथ वो थोड़ा सा सेट हो जाएंगे। तो मैं आपको दिखाती हूँ लगा के अपने हाथ पे। ये देखिए, इसका पीचेस सा ऑरेंजिश सा रिजल्ट है और ये थोड़ा सा ऑयली है। ठीक है, लेकिन हसीन सा ऑरेंजिश सा कलर है। ये फेस पर भी बहुत प्यारा लगेगा, ख़ास तौर पर ड्राई स्किन वालों के लिए। देख लीजिए, जितना ज़्यादा लगाएंगे उतना ज़्यादा इसका कलर नज़र आएगा। चिन पे लगा लेती हूँ थोड़ा सा।
क्यूट लग रहा है, ठीक है ना। और जो ये tints हैं, एक सेकंड एक सेकंड हाथ साफ़ करके आती हूँ अपने। हाथ मैंने धो लिए हैं अपने, एक दफ़ा में साफ़ हो गया देखें। तो मैं सोच रही थी कि मैं इसको अपनी आइज़ पर भी लगा कर देखूँ। वैसे मैंने आई शेडो कुछ नहीं लगाया था, यही सोच कर के मैं अपनी आइज़ पर भी लगा कर देखूँगी। पहली वाली रेसिपी है विद निक्स शाइनर, इसको मैं अपनी आइज़ पर भी लगा कर देखना चाह रही हूँ कि क्या रिज़ल्ट होगा, और आप लोगों के साथ शेयर भी करना चाह रही हूँ क्या ये आई शेडो का इफेक्ट देगा। अभी तक मैंने नहीं लगा के देखा था कभी भी, इसीलिए मैंने लाइनर वगैरह कुछ नहीं लगाया था। हम्म देख रहा है। और बहुत ही क्रीमी सा जिसका टेक्सचर बना है ना, बड़ा ज़बरदस्त सा बना है। मतलब ये कि आपको लग नहीं रहा कि आपने घर पे बनाया है, एकदम बाहर का लग रहा है, जैसे कि कोई प्रोफेशनल tint होता है। अब ये करने के बाद ना आप इसको अपनी ब्रो बोन पे हाइलाइटर लगा लें तो आप समझें कि यानी कि जब जल्दी जल्दी कभी तैयार होना हो, इंसान के पास वक्त ना हो, तो वो आराम से ये tints यूज़ कर सकता है। बड़ी प्यारी सी प्यारा सा शेड आया है आप पर। दूसरा वाला भी लगा कर देखते हैं, इसमें जो है वो शाइनर नहीं है, ठीक है। और ये थोड़ा सा थिक भी है। वाह, इसने भी बड़ा प्यारा सा रिजल्ट दिया है, यानी कि विद इन सेकेंड्स आपका आई शेड भी रेडी है भाई। वो थोड़ा सा काजल जो है ना, मस्कारा I think फैल रहा है, इग्नोर that please, ठीक है। तो यानी कि इसने बड़ा प्यारा सा रिजल्ट दिया है इसके ऊपर। मैं मस्कारा साफ़ करके वापस आती हूँ। तो ये थी आज तीन रेसिपीज़ आप लोगों के साथ tints की। आप देख सकते हैं बहुत प्यारा रिजल्ट आया है। मुझे ऐसा लग रहा है मैंने बाकायदा पूरा मेकअप किया हुआ है। एंड I hope कि आप लोगों को भी ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी, रेसिपीज़ बहुत पसंद आई होंगी। भी मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ इन tints को बनाने के बाद, आप लोग के साथ रेसिपीज़ शेयर करने के बाद और इनका रिजल्ट अपने फेस पर देखने के बाद। My God, I am really really happy with it. हालांकि मैंने रफ सा लगाया है, प्रॉपरली शीशे में देख के लगाया भी नहीं है, फिर भी कितना अच्छा रिजल्ट आया है। तो मैं ज़रूर चाहूँगी कि आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताएं कि आपको रेसिपीज़ कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने प्यारों के साथ शेयर भी कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं कुछ दिनों में एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।